गाइस, आपने तो अपने मोबाइल सेटिंग्स के थ्रू एक प्लेयर को यूज किया होगा लाइक this, और आपने mx player, X player, play it नाम करके काफ़ी सारे प्लेयर को यूज किया होगा। बट आज मैं आपको एक ऐसा प्लेयर लेकर आया हूँ जिसमें H D, full H D और ultra H D, four K H D player है, ठीक है। तो उसका नाम है video player H D, ठीक है। तो आज की जो वीडियो है काफ़ी इन्फॉर्मेटिव और बहुत इंपॉर्टेंट है, तो बने रहो वीडियो में एंड तक। उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए लेकर चलते हैं अपने स्क्रीन पे, फिर आपको पूरी डिटेल में बताता हूँ कि कैसे यूज करना है और कैसे आप यूज कर सकते हो, किस तरह से आपको इस ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, जहाँ से आप इजीली डाउनलोड कर पाएंगे।
और डाउनलोड करना है। सो दोस्तों देख सकते हो कि अपने स्क्रीन पे आ चुके हैं और आपको मैं दोबारा बता दूं, लिंक डिस्क्रिप्शन पे दी गई है, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो सिंपली आपको क्या करना है, आपको आ जाना है, अ, प्ले स्टोर पे, ठीक है। तो प्ले स्टोर को मैं देख लेता हूँ कहाँ पर है, ठीक है। तो गूगल पे आता हूँ मैं यहाँ पे, और यहाँ पे देखिए प्ले स्टोर है, तो इसको ऑन कर दिया। तो यहाँ पे आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, बस आपको देख लेना है कि यहाँ पे सर्च बॉक्स है, तो यहाँ पे सर्च कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लिखना है H D, four K H D, ठीक है। तो आ, ठीक 4K video player, तो आपको नीचे आ जाना है। आपको जो ओरिजिनल डाउनलोड करनी है काफ़ी अच्छा है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो। ये मैं इस पे टैप कर देता हूँ, ये, ये वाली है। तो आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का इंटरफेस है इसकी, काफ़ी अच्छा है, बहुत ही अच्छा है। यूज करने का भी इंटरफेस इसमें बता चुका है और काफ़ी अच्छा भी लग रहा है। देख सकते हो आप कि कितने सारे एच डी, अ, फ़ोटोज़ हैं इसमें और कैसे यूज करना है पूरे मैं डिटेल में आपको बताने वाला हूँ। तो आप इसको भी यूज करिएगा अगर आप mx player use करते हो, प्ले इट को यूज करते हो तो। तो आप देख सकते हो कि यूज़र इंटरफेस भी बता रहा है। तो सिंपली हम इसको करते हैं ये डाउनलोड, और यहाँ पे देख सकते हो six point, अ, four point six जो है इनकी रैंक है। तो इंस्टॉल कर लेते हैं, कुछ देर वेट करेंगे और हम देखेंगे कि कैसा काम कर रहा है। तो और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि टॉप थ्री वीडियो दे-, देखना ना भूलें, क्योंकि आई बटन पे लिंक मिल जाएगी, वहां से भी देख सकते हैं, या फिर एंड ऑफ स्क्रीन या डिस्क्रिप्शन पे भी दी गई है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि ये ओपन हो रहा है, तो ये ओपन कर लेते हैं।
ओपन करने के बाद आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। तो आप यहाँ से कलर सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी कलर हो, जो आपको बेटर लगे, प्यारा लगे। और पर्पल मैं यूज करता हूँ तो इस कलर को मैं यूज कर लेता हूँ। देख सकते हो कि पर्पल कलर है तो यहाँ पे यूज कर सकता हूँ। तो काफ़ी अच्छा इसकी कलर इफ़ेक्ट आ रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि काफ़ी सारे ऑप्शन है, वीडियो, ऑडियो और कलर थीम्स डा और कर थ्री एम पी थ्री कटर और लॉक, बहुत सारे ऐसे हैं, रिमूव ऐड सेटिंग्स, बहुत ही अच्छा इसकी है, ठीक है। और आप देख सकते हो, सॉरी बैटरी, तो आप यहाँ पे थ्री डॉट पे टैप करोगे तो यहाँ पे भी कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। और मैं आपको बताता हूँ कि वीडियो में, वीडियो में देखिए एक्सट्रैक्ट वाला है, तो यहाँ पे वीडियो आपको दिख जाएगी। और मैं किसी भी वीडियो को शायद प्ले करने वाला हूँ, प्ले करते हैं, देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको प्ले कर दिया हूँ और आप देख सकते हो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है, यूज़र इंटरफेस काफ़ी अच्छा लग रहा है। और यहाँ पे आपको ऊपर में साफ काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जिसमें इक्वलाइजर सेटिंग्स है, टाइमर है, म्यूज़िक है, म्यूट है, रिटर्न है, जैसे ऑप्शन बहुत सारे हैं। ये बैक आ गया तो सिंपली इसको फिर से मैं ओपन कर लेता हूँ। फिर यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने इसको बता दिया है, आप इसमें से कुछ भी यूज कर सकते हो, जैसे थीम्स होती है, थीम्स डाउनलोड कर सकते हो। और यहाँ पे एक्सट्रैक्ट वाला है, तो मैं आता हूँ और भी, ये देखिए स्क्रीन कंप्यूटर, ठीक है, तो ये हो गया। और यहाँ पे देखिए उस पर टैप किया तो यहाँ पे ऑडियो सेलेक्ट हो गया है। ऑडियोस में बहुत सारे गाने हैं, भोजपुरी गाने बहुत सारे हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको हिंदी गाने भी मिल जाएंगे, तो यहीं पे टैप करेंगे। और अगर मान लीजिए आपको कुछ लिखना हो तो आप क्या कर सकते हैं, तो यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। जो अक्षय कुमार के मैं गाना सुनता हूँ तो अक्षय कुमार का जो सॉन्ग होगा वो आ जाएगा, ठीक है, या फिर हनुमान जी का, ठीक है, अक्षय हनुमान, ठीक। तो इस पे बैक करते हैं, फिर मैं ऑडियो पे आता हूँ, ठीक है। तो ऑडियो वाले पे सेक्शन पे आते हैं, फिर यहाँ पे हम सर्च करते हैं हनी सिंह, ठीक है। हनी सिंह को लिख लेता हूँ मैं पहले, ठीक है। हनी सिंह का जो ब्लू आइस वाली जो सॉन्ग है वो आपको दिख जाएगी, अगर आप जिस प्रकार के सॉन्ग लिखे होंगे, ठीक है। तो हनी सिंह का म्यूज़िक तीन ठो है, आप देख सकते हो, क्योंकि मैं हनी सिंह का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। और आप देख सकते हो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है, ठीक है। आप यहाँ पे आते हैं तो आपको फाइल मैनेजर टाइप की मिल जाती है, जो कि आपको बहुत ही अच्छा इजीली यूज कर सकते हैं। और नीचे जो ऑडियो वीडियो जो भी होगी आपको वो दिख जाएगी। तो सिंपली आते हैं बैक।
फोल्डर्स इसमें बहुत सारे हैं, जैसे कि आप अगर फाइल मैनेजर को यूज करते हैं तो आपको फोल्डर्स की नज़र आती है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि काफ़ी सारे अच्छे ऑप्शन में दी गई है। और प्लेट को भी बना सकते हैं, यानी क्रिएट प्लेट नाम दे सकते हैं। जैसे कि मैं नंबर वन नाम देने वाला हूँ, ठीक है। तो ऐड नंबर वन, ठीक है। तो ऐड नंबर वन पे टैप कर दिया, देन ओके कर दिया। इसको प्लेट को तो बना लिया, बट अब हमको क्या करना है, अब हमको इसको यूज करना है। यूज कैसे करते हैं मैं आपको बताता हूँ। किसी भी गाने को ले लेते हैं, जैसे कि आ, और नीचे ये, ये देखिए ये वाले गाने हैं, तो पवन सिंह की सॉन्ग है जो, उसको मैं ले लेता हूँ और मैं प्ले कर दिया। प्ले करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन में मिल जाएंगे जो जो आप देख सकते हो। यहाँ पे मैं बताता हूँ, इसको नहीं करना है, नीचे में है फेवरेट करेंगे तो वहाँ पे आपको पूछेगा कि आप क्या करेंगे। जैसे दिल वाली बटन है उसको टैप कर देंगे तो, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ओपन नहीं हो रहा है ये। अब देखिए इसको मैं बंद कर दिया हूँ। देन यहाँ पे आता हूँ तो यहाँ पे देखिए प्लस का देखिए यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन है, प्ले it new और फेवरेट। तो कैंसिल कर देंगे, प्ले it पे सर्च कर देंगे, ठीक है। तो प्ले it पे हम देख लेंगे। तो यहाँ पे भाई तो वही है इंटरफेस।
ठीक है।
तो भाई आप यहाँ पे देख सकते हो कि प्ले इट में, अरे सॉरी ये इसमें है, तो यहाँ पे इक्वलाइज़र इनेबल कर देना है, वहाँ पे स्विच है।
तो बी।
और यहाँ पे आप अपने म्यूज़िक को जो भी बजाएंगे तो आप इक्वलाइज़र सेट कर लेंगे, जैसे कि वॉल्यूम सेट करना है और वैल्यू सेट करना है, बेस सेट करना है और ट्विटर सेट करना है, ऐसे बहुत से ऑप्शन है इसमें। और यहाँ पे आते हैं तो नॉर्मल में आपको रॉक म्यूज़िक और डांस ऐसे बहुत सारे ऑप्शन है, जैक है तो उसको यूज कर सकते हो, या कस्टम में आप इसको ऊपर नीचे कर सकते हो ताकि आपकी जो म्यूज़िक प्लेयर है जो इम्प्रूव हो जाएगी। यानी अगर मान लीजिए आप ईयरफोन में लगाए हैं तो आप इसको यूज कर सकते हो कि काफ़ी सारे जो बेस्ट साउंड आती है जो कि आपको अच्छा लगेगा। तो सुपर बेस के लिए इसको भी यूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छा है। और होम थिएटर अगर आप यूज करते हैं तो उसमें भी आपको बहुत ही अच्छा साउंड इफेक्ट मिलेगा। तो आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आए। ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा। बस इतना ही पार्ट है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद फॉर वॉचिंग।
तो वीडियो को अभी के अभी लाइक कर दीजिए। धन्यवाद।
सो दोस्तों, देखा आपने कि यही जो एच डी प्लेयर है काफ़ी बहुत ही अच्छा था, ठीक है। उसमें मैंने हर एक तरह का यूज़र इंटरफेस दिखा दिया और आपको एक ऐसा चीज़ बताया है जिसके थ्रू आप यूज कर सकते हैं। जैसे कि आ, उसमें जो video player है उसमें ऑटो प्लेयर भी हो सकता है, यानी ऑडियो प्लेयर भी हो सकता है, और साथ ही साथ आप उसको कट भी कर सकते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ प्लेयर लिस्ट भी बना सकते हैं और फेवरेट कर सकते हैं। तो आई होप कि ये वीडियो आपको समझ में आई है। सो दोस्तों, मैंने एक और चीज़ को बताया है जिसको आप यूज कर सकते हो, अपने म्यूज़िक प्लेयर को यूज कर सकते हो। जैसे कि अगर आप होम थिएटर में गाना बजाते हो तो उसके लिए इक्वलाइजर सेटिंग्स बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, तो उसको भी मैंने आपको बता दिया है, आप चेकआउट कर सकते हो। सो आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आई है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। और दो, दो, दोस्तों मेरा टॉप थ्री वीडियोस देख लीजिए, चैनल के लिंक डिस्क्रिप्शन पे दी गई है और वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन पे दी गई है, जहां से आप इजीली देख सकते हैं। और आपको अगर ऑनलाइन अर्निंग पैसा कमाना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन पे दी गई है, आप वहां से ज़रूर चेकआउट करिए। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद for watching, bye bye, take care, tata, bye bye.